हेलो दोस्तों मेरे चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है आज अपन ज़र्जा करेंगे पत्थरों के एलिवेशन के बारे में कैसे एलिवेशन के बाद में घरों की कूप शूर्थी बढ़ जाती है पत्थर की सुंदर्था आपने परवतों में देखी होगी लेकिन जब उसको तरास कर मुर्ती बनाई जाती है और जब उसको एक आकार दिया जाता है तो उसकी सुंदर्था दिल को मोह लेती है ऐसा ही विचार एक आम व्यक्ति का होता है कि मेरा घर सुंदर लगे या मेरा कोई खेत या फार्मा उसो वो सुंदर लगे और उसके लिए कुछ सजावटी चीजे हो और उसका सजावट का जो आकार देने वाला कला का हात होता है वो उसको इतना सुंदर बना देता है कि दे बुग वागने, बन्मेवाने